मौधिकर का एक बहुत अच्छे प्रोड़क्ट के बारे में डेली यूज प्रोड़क्ट है, फ्रेस मॉमेंट तुथपेश्ट के बारे में आज हम लोग बात करने जा रहे हैं तो दोस्तों वीडियो को अंतक जरूर देखिएगा यहाँ पर मैं जो भी इंफोर्मेशन आपको दूँगा बहुती मतलब लिमिटेड इंफोर्मेशन दूँगा लेकिन बहुती जरूरी इंफोर्मेशन दूँगा यानि के ऐसा इंफोर्मेशन दूँगा जो कि आप जब नेक्ट टाइम इस प्रोड़क्ट को प्रोड़क्ट को प्रोड़क्ट करोगे दोस्तों आप लोग देख रहें मोदी के रिय sean चलिए शुर करते हैं तो दोस्तों बात करते हैं फ्रेस मोमें टूटपेस्ट की जो इंग्रीडेंट से मेन इंग्रीडेंट इसके उपर लिखा हुआ है फ्लॉराइड टूटपेस्ट with fresh mint spa and jelly toll ठीक है दोस्तो तो फ्लोराइड तूथपेषट यानि के एसे बहुत से लोगों ने पहले से बता के रखा है अभी भी बता रहे हैं कि जो फ्लोराइड है वो फ्लोराइड अगर इसमें नहीं होगा दोस्तो इसमें अगर फ्लोराइड नहीं होगा तो जाग नहीं बन पूराइड का पोई तूथपेस्ट साइडी बन सकता है, लेकिन दोस्तों लोग ऐसे भी बोलते हैं कि फलोराइड जो है वो सरीर के लिए हानी का रखें, सही बात है, ध millennium दोस्तों फ लेकिन दोस्तों फूराइड का जो लेवल होता है, वो लेवल कितना है वो भी माईने आपके सामने अभी एक image ब्लिंक कर रहा होगा देखिए साइदे आप ध्यान नहीं दिये होंगे पहले यह हमारे तूथपेस्ट के उपर लिखा हुआ है यहां पर आप देख सकते हैं बिल्कुल जहां पर MRP लिखा रहता है उसके नीचे यहां पर लिखा हुआ है मैंने image डाल यहां उसको सेफ माना जाता है यानि के sharks पीपीमा तक उससे कम वाह यहां पीपीएम का व्लॉर्वाइड का नाम पढ़ के और Track करने है इसमें और क्या लिखा है दोस्तों फ्रेस मिंट है जो कि फ्लेवर के लिए है सुबह उठके अगर इससे आम ब्रस करते हैं तो एक टाजगी वरा एसास होता है फिर दोस्तों इसमें क्या है SPA SPA का मतलब क्या है special policing agent ठीक है दोस्तों तो special policing agent का काम क्या होता है स्पेशियली पॉलिस करेंगे ठीक ना लेकिन इसको सही तरीका से अगर समझेंगे तो दोस्तों बहुत सारे तूथपेश्ट में calcium carbonate का use होता है calcium carbonate यानि कि अगर उसको normal language में बोला जाए तो उसको चूना चूना का use होता है हलका use होता है किसी-किसी में-किसी में ज्यादा use होता है लेकिन दोस्तों हमारा तूथपेश्ट है उसमें special policing agent है market के किसी भी तूथपेश्ट में आपको special policing agent नहीं विनने वाले हैं यानि के आपके दान्ट के उपर जो एक हलका सा एलोईस लेयर है दान्ट के उपर होता है उसको बोला जाता है एनमेल दोस्तो इंसानी सरीर का the strongest bone part सबसे strong हड़ी अगर कोई होता है पूरे सरीर में तो है वो दान्ट के उपर का एनमेल एनमेल को आसानी से नहीं मिटाया जा सकता लेकिन 40-50-600 साल के लिए अगर मार्केट का तूटपेश्ट आप रगड रहे हो तो आपका एनमेल अब तक घिस गया होगा ये गरेंटेड है और एक बार एनमेल घिस गया तो आपका जो दात है वो नॉर्मल हड़ी के बराबर हो ज जाता है तो रियक्ट करता है और धीरे धीरे आपका जो दात है वो कमजोर पढ़ने लगता है लेकिन जब तक अपको दात को कोई भी विमारी टच नहीं कर सकता आपके दात हेल्दी रहने वाले हैं तो दोस्तों इसमें होता ये है ध्यान से समझेगा कि इसमें जो स्पेश अब जादा तर तुद्पेश्ट में पिरामीड सेब का जो माइक्रो पार्टिकल्स होते हैं तो आप सोचिए कोई भी एक सत्व पर कोई भी सर्फेस पर आप राउंड पार्टिकल छोटा छोटा राउंड पार्टिकल को धीरे धीरे रब कर रहे हो वो सेफ है या फिर आपके दांत के उपर आप उसको जितना भी रगड़ो आपके दांत को सिर्फ साफ करेगा आपके एनमेल को वो डेमेज नहीं करेगा लेकिन मार्केट में जो तुद्पेश्ट अबलेवल है उसको अगर आप जादा देर के लिए यूज करते हो तो आपका एनमेल नहीं टि हुरा सकते हैं ठीक है अलो अाध्य दाम में भी इस प्रोड़ो को यूज कर सकते हैं फिर दोस्तो इसमें और क्या है इसमें और सीज़ें ढूंट्र जो His a जीरेंट दोस्तों дíीटल पेसिकली ऐसा इंग्रीडेंट है जो की एक oral health को promote करता है आपके मुँख के अंदर एक oral health को promote करता है oral health क्या होता है मतलब गुड हेल्थ जैसा कि कोई आपका दुरगंध ना निकले आपको अंदर कोई छोटा-मोटा itching हो घाव हो यह सब ना हो आपका oral health को maintain करता है और क्या करता है दोस्तों जैसा कि इस पर लिखा हुआ है combat the bacteria that causes plaque and cavities दातों के अंदर plaque और plaque मतलब दुरगंध होता है और cavities जो होता है cavities होता है दातों के अंदर sudden होता है धिरे धिरे उसको नहीं होने देता इसलिए इसमें gelitol मिलाए गया है तो दोस्तों fluoride fresh mint spa gelitol क्या है चार चीज मैंने आपको बता दिया है अब दोस्तों बात करते हैं इसकी use के उपर दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि बंदा वीडियो में हमको toothpaste का use समझाएगा दोस्तों यहाँ पर मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि toothpaste हर को use करता है लेकिन 90% people जो भारत में रहते हैं वर्डवाइड बात नहीं कर रहा हूँ जो भारत में रहते हैं दिन में एक ही बार toothpaste करते हैं सुवह उठके toothpaste करते हैं मतलब toothpaste toothbrush करते हैं लेकिन यहाँ पर क्या recommend किया गया है अगर आप धूनने कोशिस करेंगे इसको direction for use dentist recommend brushing at least twice a day to maintain good oral hygiene children under six years of age should use only a pea-sized amount under adult supervision do not swallow squeeze tube from the bottom and flatten it as you go upwards तो दोस्तों यहाँ पर क्या-क्या बता गया दिन में दो बार यूज करना चाहिए जैसे कि dentist recommend करते हैं यहाँ पर भी लिखा हुआ है और pack खोल के में दिखा देता हो आपको जैसे आप packing खोलते हो उसके अंदर भी लिखा हुआ रहता है साद अपने ध्यान नहीं दिया होगा देखिए यहाँ पर भी लिखा हुआ रहता है यह जो इसके उपर cover है यहाँ पर भी लिखा हुआ होता है कि dentist recommend brushing your teeth twice a day and changing your tooth brush yes और एक चीज यहाँ पर लिखा हुआ है changing your tooth brush once in three months for healthier gums and teeth तो तीन महिने में आपको अपना brush भी change करना है छोटी छोटी जानकारी है दोस्तों लेकिन जब इसको किसी के सामने आप बोलते हो तो उसके उपर बहुत अच्छा impact डालता है वो समस्ता है कि आपको बहुत अच्छा जानकारी है आपका एक image बनता है network marketing में image की बहुत मतलब बहुत-बहुत importance है आपका image क्या बन रहा है सामने वाले के अंदर ठीक है आप वहाँ पर 4 घंटा बेटके क्या बात किये वो माइन नहीं रखता है लेकिन आप वहाँ पर 4 मिनिट में किस quality से बात किये वो वहाँ पर depend करता है तो जितना जादा knowledge उतना ही अच्छा उतना कम समय में उतने quality का बात आप कर जाएंगे इसलिए मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ अक्सर लंबा हो जाता है दोस्तों क्योंकि मैं knowledge देना चाहता हूं आप लोगों को कृपिया समझेगा इस बात को फिर दोस्तों इसमें और क्या है fight bacteria and germs, prevent formation of tartar, clean and polished teeth, clean करता है और polish करता है डेमेज नहीं करता है क्योंकि इसमें round particles है ठीक है याद रखिएगा remove tooth stains और एक stain का बात करते हैं लोग अक्सर मुझे से ये पूछते हैं हम पान गुट का खाते हैं दांत बहुत ही खराब हो गया है color change हो गया है क्या ठीक हो सकता है दोस्तों आप देखिए पान गुट का आप कितने दिनों से खा रहे हैं 5 साल, 10 साल, 20 साल, 15 साल यह आप ही जानते हैं लेकिन अगर आप सोचते हैं कि यह एक ट्यूब आप रगड लोगे एक ट्यूब के खतम होते होते हैं आपका दात बिल्कुल साफ हो जाएगा ऐसा नहीं है मतलब जो लोग पान गुट का खाते हैं मतलब जान बुझ के दानत को खराब किये हैं उनका बात में कर रहा हूं ठीक हेल्दी लोगों के लिए तो बहुत ही अच्छा चीज है तो वहाँ पर 80% तक साफ कर देगा यानि कि जैसे ही आप देखोगे अगर बीफोर आफ्टर का फोटो खिचवाते हो आप तो आप देखोगे कि बिल्कुल ही साफ दिखेगा आपको खाली आख से लेकिन अच् यूज कर लिए और साफ नहीं हुआ फिर छोड़ दिये ठीक है तो दोस्तो बस इतना सब कुछ में आपको बताना चाहा रहा था और एक चीज में बताना चाहूंगा दोस्तो जैसे कि यहां पर आप देख सकते हो यहां पर एक ग्रीन डॉट है ठीक है एक ग्रीन सर्कल बना है 100% फिर लोग बात करते हैं कि यहां पर जो चीज है यहां पर आपको साइद नहीं दिख रहा होगा ठीक है क्योंकि यहां पर एक वाइट कलर का मार्क है वीडियो में कैमरा फोकस नहीं ले पा रहा देखिए हलका सा दिख रहा भी यहां पर यहां पर एक वाइट कलर का मा मिलाucktा है ब्लाक कलर का मार्ट होता है उसमें प güle मुंत मिला क्या करते हैं लेकिन दोस्तों रियलीutive क्या है रियली यह है Café पीछे जो भी एक mark होता है सिर्फ ऊधी आप कोई भी एक product देखिए आप बैदेखे लाते हैं उस और मसाले में देखेंगे एक छोड़ा सा मार्क रहेगा सेंपु खरीते हैं उस में देखेंगे और चोड़ा सा मार्क रहेगा व्या शेंपु का जो उसमें chemical मिला हुआ है यह कहीं से भी इंडिकेट नहीं करता है कि इニट को बनाया जाता है उस मेर से लुट प्रिषक को यहां से करना है कि कट करना है और यहां से सी करना है मसीनों में क्या होता है अक्सर कि ऐसे ही मतलब हजारों तूथपेश्ट ऐसे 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 चलते रहेंगे उसमें क्या होगा एक कटर रहता है जो कि उस तूथपेश्ट को ठीक जगा से काटेगा और एक सीलर रहता है जो कि उसके उपर चलके उसको सील करेगा तो वहाँ पर यह color देखने के बाद एक sensor लगा हुआ रहता है वो sensor क्या करता है toothpaste को seal करता है और cut करता है बस इसलिए यहाँ पर यह marks होता है बिल्कुल भी आप इसको ऐसे promote मत कीजिएगा कहीं पर भी की toothpaste में जो mark है वो इसके अंदर का जो ingredient है इसका जो nature है वो आपको बताता है ठीक है फिर दोस्तों यह जो है हमारा 100 gram का packing है और MRP तो मैंने आपको बता ही हुआ है तो बस इतना ही दोस्तों अभी जो भी मैं आपको बताना चाह रहा था toothpaste के बारे में बाकि toothpaste को तो मैं सालों से यूज कर रहा हूँ बहुत ही अच्छा है और एक चीज में आप टिप देना चाहता हूँ आपको अगर market का toothpaste आप बहुत दिनों से यूज कर रहे हैं और उसके बाद modicare के toothpaste के उपर आप यहाँ पर shift करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको पहले पहले 100% cases में यह नहीं होगा पहले पहले ऐसा लग सकता है कि यह जो toothpaste है इसमें mint थोड़ा कम है इसमें ताजगी थोड़ा कम मिल रहा है क्योंकि आप market से जो toothpaste यूज कर रहे थे वो बहुत ही chemically processed था उसमें fluoride बहुत ज़ादा था उसमें ज़ाग ज़ादा बन रहा था लेकिन इसमें भी सारा चीज है लेकिन limit के अंदर है यह आपके health के लिए अच्छा है तो धीरे धीरे इसका आदट डाल लीजिएगा मैं ऐसा नहीं बता रहा हूँ इसमें ज़ाग नहीं होता यह साफ नहीं करता है बिल्कुल 100% करता है लेकिन लोगों को comparatively मेरे team में मेरा जो experience है मैं जो देखा हूँ उसी साफ से बतानो comparatively लोग बात करते पहले दिन ही use करके बोलते हैं कि उस toothpaste से यह थोड़ा अलग है थोड़ा नहीं बहुत अलग है और आपके सरीर के लिए अच्छा यह toothpaste को use करके आपको cancer नहीं होने वाला है ठीक है लेकिन जो बाहर के toothpaste है उसको use करके लोगों को cancer हो रहा है तो दोस्तों मैं बस इतना ही बताना चाहता हूँ इस वीडियो में तो दोस्तों आसकरतों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको informative लगा हो इस वीडियो अगर आप end तक देखे हैं तो जरू से जरूर वीडियो को share कर दीजिए और हमारे चनल को दयापरुबग सब्सक्राइब कर दीजिए और जाते जाते सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा दोस्तों लेजी मत हुए यहाँ पर कि हाँ ठीक है अगले बार सब्सक्राइब कर देंगे बोलके सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि यह होगा कि अगला हमारा जो भी वीडियो अपलोड होता रहेगा वो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाएगा ठीक है तो दोस्तो अथा करतों वीडियो अच्छा लगा होगा जल्दी से जल्दी सेर कर दीजिए सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तो इस वीड के साथ नए information के साथ तब तक के लिए take care goodbye and namaskar